दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि स्कूल के अंदर हम जॉब करते हैं तो हम कैसे स्कूल के अंदर data entry करते हैं, हर स्टूडेंट की उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल करते हैं एक्सेल सीट के अंदर, है ना। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी जानकारी आपको बता दी कैसे हम यहाँ पर सीट बनाते हैं, टाइप करते हैं, कंडीशनर लगाते हैं, है ना। एंड यहाँ पर प्रिंट एरिया सेट करते हैं, प्रिंट आउट कैसे निकालते हैं। अगर दोस्तों हमें पर्टिकुलर हर स्टूडेंट की यहाँ पर इमेजेस लगानी हो तो कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने बहुत सी जानकारी आपको प्रोवाइड करा दी कि स्कूल के अंदर आप जॉब करेंगे तो कैसे आप काम करेंगे data entry का। अब दोस्तों आपको सीट के रिकॉर्ड के अंदर आपको इमेजेस लगानी है, जैसे कि यहाँ पर रवि है, अजय है, वर्मा है, इनके इमेजेस आ चुके हैं इन स्टूडेंट की, है ना। अब आप चाह रहे हैं कि सीट के अंदर यहाँ पर इमेजेस भी ऐड हो जाए, तो कैसे हम एक्सेल सीट के अंदर इमेजेस ऐड कर सकते हैं पर्टिकुलर स्टूडेंट की। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से क्लास तक ज़रूर देखें। Namaskar Dosto, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi। दोस्तों यहाँ पर इमेजेस सेट करने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर मार्जिन छोड़ना होगा, है ना। तो अभी यहाँ पर क्या करेंगे, हम पहले एक यहाँ पर इंसर्ट कराएंगे कॉलम को। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर है इंसर्ट, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारी एक कॉलम इंसर्ट हो जाएगी। एंड यहाँ पर कॉलम इंसर्ट होने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपनी कॉलम की जो विड्थ है उसको बड़ा करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर इमेजेस चाहिए। इमेजेस यहाँ पर छोटा नहीं आएगा, थोड़ा बड़ा आएगा, है ना। तो हम पूरे को सिलेक्ट कर लेते हैं एंड यहाँ तक आप सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो जहाँ तक टाइप है और भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप जाएंगे इधर फॉर्मेट में एंड यहाँ पर रो हाइट, रो हाइट है ना, हम इसको रो हाइट को करेंगे कम से कम फिफ्टी। आपकी रिक्वायरमेंट है, आपको कितना करना है, ठीक है, आप पर निर्भर करता है। मैं ओके करता हूँ, ओके पे करते ही हमारे इतना ही मिल जाता है। यहाँ पर हाइट हमें अब कॉलम की चाहिए तो कॉलम लेते हैं यहाँ पर हम, हाँ सिंपल समझाते फिर से फॉर्मेट के अंदर, और यहाँ पर डिफ़ॉल्ट विद कॉलम है तो हम यहाँ ले लेते हैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव और ओके कर देते हैं, तो हमें कॉलम का भी मिल जाता है। अगर आपको और करना है तो आप और कर लीजिए। चलिए मैं थोड़ा और बढ़ा लेता हूँ, यहाँ पर कॉलम विद मैं कर लेता हूँ फिफ्टीन फाइव और यहाँ पर हाइट कर लेता हूँ मैं, मैं कर लेता हूँ सेवेंटी। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ कॉलम बढ़ चुके हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, आप पूरे को सिलेक्ट करके इसको सेंटर में ला सकते हैं, लाना है तो चलिए सेंटर में आप सिंपल से ऐसे करेंगे सिलेक्ट। चलिए मैं सेंटर में ला के दे देता हूँ आपको एंड यहाँ पर इतना कर लेते हैं, ऊपर जाते हैं और यहाँ पर है आ, सेंटर एंड यहाँ पर मिडिल हो जाएगा, ठीक है। तो ये जानकारी है हमारी, ठीक है। अब इमेजेस लगाएंगे इसके अंदर। इमेजेस कैसे लगाते हैं, अब आपको करना क्या है, यहाँ पर एक बॉक्स लेंगे क्योंकि हमें प्रॉपर इमेजेस सेट करनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक रेक्टेंगल लेंगे और यहाँ से रेक्टेंगल को ड्रैग कर देंगे, ठीक है, इतना। एंड रेक्टेंगल ड्रैग करने के बाद यहाँ पर है शेप आउटलाइन, इसको हम हटा देंगे और यहाँ पर शेप फिल, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ है पिक्चर्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है। पिक्चर्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर इंटरनेट से आपको करना है डाउनलोड तो यहाँ से आप कर सकते हैं, बिंग सर्च इंजन मिल जाएगा आपको। एंड यहाँ पर है फ्रॉम ए कंप्यूटर, तो आपके कंप्यूटर में स्टोर होंगी स्कूल के बच्चों की इमेजेस, है ना, तो, तो यहाँ से आप इंसर्ट करा सकते हैं। तो हम कुछ यहाँ पर वैसी ही इमेज लेंगे, किसी स्टूडेंट की नहीं लेंगे। सिंपल इस पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो हमारे पास इमेजेस है ये, ठीक है। हम इसको यहाँ पर इंसर्ट कराते हैं तो देखिए इमेजेस बिल्कुल प्रॉपर आई है। तो आपको अपने स्टूडेंट की जो पढ़ता है बच्चा उसकी इस तरह से इमेजेस को इंसर्ट कराना है। एंड फिर क्या करना है आपको, यहाँ पर कंट्रोल दबाना है। कंट्रोल दबाकर माउस का लेफ्ट बटन दबाकर आपको नीचे खिसका देना है ये, ठीक है। एंड खिसकाने के बाद आपको यहाँ पर फिर से इमेजेस को ऐड करना है। एंड यहाँ पर सेव फिल पे जाएंगे और पिक्चर्स पे क्लिक करेंगे and from a computer, and यहाँ पर यहाँ पर दूसरी इमेजेस हम यहाँ डाल देते हैं। हमारे पास ये है एक दूसरी इमेजेस हमने ये डाल दी, है ना। तो फिर से आप ये लेंगे और यहाँ से नीचे इसको खिसका देंगे तो यहाँ पर तीसरी इमेजेस भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर तीसरी इमेजेस भी मैं डाल के बता देता हूँ आपको। सेव फिल पे जाते हैं, पिक्चर्स पे जाते हैं, सॉरी, एंड पिक्चर्स पे ये है। तो यहाँ पर हम इस इमेजेस को ही ले लेते हैं और यहाँ पे ये डाल देते हैं। तो यहाँ पर तीसरी इमेजेस भी डाल गई, है ना। तो इस तरह से आप इमेजेस डाल सकते हैं। दूसरी बात, आप यहाँ पर इनको क्या करेंगे, मर्ज कर देंगे और यहाँ से आप कॉलम डाल देंगे तो आपका ये यहाँ पर एक्सेल के अंदर इमेजेस सेट हो जाएगी। आप प्रिंट पर भी देखेंगे दोस्तों यहाँ पर, तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर फाइल पे जाता हूँ मैं एंड यहाँ पर है प्रिंट। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल प्रॉपर सेट हो रहा है। अगर स्टूडेंट आप डालेंगे तो स्टूडेंट के नाम से पूरी इन्फॉर्मेशन आ रही है। तो दोस्तों बस आपको मार्जिन सेट करना है, मार्जिन सेट करना आपको मैंने बता दिया। ये था इमेजेस, अगर आपको बच्चों की इमेजेस डालनी है data entry के अंदर स्कूल के, तो जिस तरह मैंने आपको बता दिया कैसे हम टाइप करते हैं, कंडीशन लगाते हैं, ठीक उसी प्रकार आप इमेजेस भी इस तरह का ऐड, इस तरह ऐड कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप इमेजेस ऐड कर सकते हैं एक्सेल सीट के अंदर। जिस तरह मैंने आपको टाइप करना बता दिया, data entry कैसे यहाँ पर करते हैं, कंडीशन कैसे लगाते हैं, मार्जिन कैसे सेट करते हैं, ठीक उसी प्रकार अगर आपको रिक्वायरमेंट है कि मुझे एवरी स्टूडेंट की मुझे यहाँ पर सीट के अंदर इमेजेस भी ऐड करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। बस आपको इन स्टेप को फॉलो करना होगा, है ना। तो कुछ बेसिक जानकारी थी यहाँ पर इमेजेस ऐड करने के अंदर, एक्सेल सीट के data entry के अंदर इमेजेस हमें ऐड करना हो तो कैसे कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks and bye bye.